साथियों नमस्कार, मैं शुभम तिवारी Result Guru के यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों कैसे हैं आप सभी, एक बार आप लोग कमेंट के माध्यम से बात बताइएगा। साथियों आज हम बात करने वाले हैं एनईपी 2020 राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की बात करने वाले हैं। जितने महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं वो हम आपके सामने कराने वाले हैं। सबसे पहले आते हैं प्रश्न नंबर एक पर आते हैं। आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। देखो प्रश्न है आपके सामने कि मई 2016 में किसकी अध्यक्षता में नई शिक्षा नीति के विकास के लिए समिति ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। किसके सामने की थी? कि स्वर्गीय श्री टी एस आर सुब्रमण्यम के सामने, या डॉक्टर के कस्तूरी रंगन के सामने, या रीना रे के सामने, या श्री संजय धोत्रे के सामने। तो भैया 2016 में आपके टी एस आर सुब्रमण्यम आपके यहाँ फिलहाल में थे, तो उन्हीं के सामने ये रिपोर्ट प्रस्तुत करी गई थी, इसलिए आपका आंसर हो जाएगा ये, आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न आपके सामने रहा कि एनईपी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार वर्तमान में टेन प्लस टू शैक्षिक मॉडल को एक नए शैक्षिक पाठ्यक्रम प्रणाली के आधार पर विभाजित करने की बात कही गई है। तो नई शैक्षिक पाठ्यक्रम प्रणाली आपकी क्या रहेगी कि three plus four plus four five रहेगी, कि five plus three plus three plus four रहेगी, या four plus three plus three plus five रहेगी, या five plus four plus three plus three रहेगी। तो आपको पता है कि पहले आपकी टेन प्लस टू का चलता था, लेकिन जब राष्ट्रीय शिक्षा नीति आपकी 2020 लागू हुई तो आपका क्या हो गया, आपका five plus three plus three और प्लस फोर का आपका लागू हो गया, ये आपको पता है। ठीक है, अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपके सामने रहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में शिक्षक को किस कक्षा तक मातृभाषा या स्थानीय भाषा या क्षेत्रीय भाषा में पाठ पढ़ाने पर बल दिया जाता था। अर्थात जो आपका शिक्षक है वो किस कक्षा तक मातृभाषा, क्षेत्र भाषा पर अध्ययन करवाएगा, कि कक्षा तीन तक, कि कक्षा चार तक, कि कक्षा पाँच तक। तो सभी को पता है कि भैया जब राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू हुई तो कक्षा पाँच तक अनिवार्य हो गया कि आपको क्षेत्रीय भाषा, आपको मातृभाषा में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अध्ययन करवाना पड़ेगा बच्चों को। ठीक है, इसलिए आपका क्या हो जाएगा, आंसर सी सही हो जाएगा। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ही रहा कि भैया किस वर्ष तक अध्यापन के लिए न्यूनतम डिग्री चार वर्षीय एकीकृत जो बीएड डिग्री है उसका होना अनिवार्य किया जाएगा। कितने वर्ष तक आपका अनिवार्य रहेगा? बीएड डिग्री होती है, जो डिप्लोमा होता है, डिग्री होती है चार साल की, बीएलएड भी होती है, इस, इस टाइम पे हो रही है। ठीक है, तो भैया आखिर पे कौन से वर्ष तक वो बना रहेगा वैलिड। तो देखो आपका 2021 रहेगा कि 25 रहेगा कि 28, तो सभी को पता है भैया 2030 तक आपका वो वैलिड रहेगा। ठीक है, अब बात आती है अगले प्रश्न पर, बात आती है आपका अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन जून 2017 में नवगठित ड्राफ्टिंग एनईपी 2020 के अध्यक्ष थे? ठीक है, ये कब की बात है? 2017 की बात है, क्योंकि उस टाइम से आपकी चीजें चालू हो गई थी, लेकिन आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की बात हो रही है। और हाँ, एक बार और बताइएगा कमेंट के माध्यम से, ऐसा कौन सा स्टेट है, ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें पहली सबसे पहले आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू हुई है? ये कमेंट के माध्यम से बताना है आपको, ठीक है ना। चलो तो इसका आंसर बताइएगा जल्दी फटाक से, क्या आंसर रहने वाला है इसका? तो सभी को पता है कि भैया वसुधा कामत है कि डॉक्टर के कस्तूरी रंगन है कि के जे अल्फोंस है कि राम शंकर कुरील है। तो सभी को पता है क्या है, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन है इसका आंसर। ठीक है, चलो अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपके सामने है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार उच्च शिक्षण संस्थानों में सकल नामांकन अनुपात क्या है? सकल नामांकन अनुपात आपका कितना होना चाहिए, या 25% या 30% या 40% या 50%। इसका मतलब है कि भैया जो आपका नामांकन हो रहा है, जैसे आपके आज विद्यालय में 100 स्टूडेंट हैं, तो आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू होने के बाद आपको हर सत्र में आपको 50% आपको नामांकन कराना अनिवार्य हो जाएगा। ये है इसका मुख्य उद्देश्य। तो आपका आंसर 50% सही हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? अब बात आती है आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपके सामने रहा कि एनईपी 2020 में एमएचआरडी द्वारा खाली स्थान है की स्थापना की मांग करी गई। भैया एमएचआरडी मंत्रालय द्वारा किसकी मांग करी गई कि बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान पर एक राष्ट्रीय मिशन बनाना, कि उच्च शिक्षा आयोग बनाना, या नेशनल रिसर्च फाउंडेशन बनाना, या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका हमें आंसर बताना है। तो सभी को पता है कि भैया एनईपी द्वारा, एमएचआरडी द्वारा आपके नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की बात करी गई। किसकी बात करी गई? नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की बात करेगी। अर्थात इसमें डिजिटलाइजेशन वाली बात बात होगी इसमें, और जितनी भी डिजिटलाइजेशन वाली जो नई तकनीक पर बात हो रही है, टी आपका थ्री जी हो गया, फोर जी हो गया, फाइव जी हो गया, सिक्स जी हो गया, अब इससे संबंधित आपकी टेक्निकल आपकी एजुकेशन भी आपकी इस पर होगी। ठीक है, अब बात आती है आगे, तो आगे है आपका देखो अगले प्रश्न पर कि एनईपी 2020 के अनुसार स्कूली शिक्षा में किस आयु वर्ग के बच्चे शामिल हैं, या 16 से 18 या 3 से 18 या 6 से 18 या 5 से 18। तो भैया ये सबसे अच्छी बात है, पहले था आपका अलग सिस्टम था, लेकिन अब इस बार हो गया है जो बच्चे 3 वर्ष के हैं और 18 वर्ष तक वर्ष तक हैं तो उनको क्या रहेगा, वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत आएंगे और उन्हें निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। ठीक है, ये बात करी गई है इसमें। अब बात आते हैं अगले प्रश्न पर आते हैं। तो अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र परख का उद्देश्य क्या है कि बोर्ड परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र सेट करना, या यूजीसी के लिए प्रश्न पत्र सेट करना, या मानदंड मानक और दिशा निर्देश निर्धारित करना, या प्रश्न पत्र सेट करना, या परीक्षा आयोजित करवाना। तो इसका आंसर क्या है आपको बताना है। तो भैया सभी को पता है इसका आंसर कि मानक, मानदंड और दिशा निर्देश क्या करना, निर्धारित करवाना। इसका आंसर सी सही हो जाएगा। ये तीनों आंसर, तीनों ऑप्शन आपके गलत हो जाएंगे। ठीक है, अब आते हैं हम अपने अंतिम प्रश्न पर। अंतिम प्रश्न आपके सामने ये रहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किसकी ओर बदलाव का प्रस्ताव रखती है? कि यह सीखना कि कैसे हमें सीखना है, कि रटकर सीखने की प्रक्रिया, कि पाठ्यक्रम सामग्री में वृद्धि या मानकीकरण। तो देखो, पाठ्यक्रम सामग्री में वृद्धि तो कतई नहीं होगी और ना आपका कोई मानक डिसाइड है, और रटकर सीखने की प्रक्रिया पर तो कोई बल ही नहीं देना है। हमें किस पर देना है कि भैया यह सीखना कि हमें कैसे हमें सीखना है आखिर पर। तो आपको बताना है कि भैया 10 में से कितने प्रश्न सही हुए कमेंट के माध्यम से। और भैया result guru लेके आप आया है आपके साथ सीटेट का एकलव्य बैच। पेपर 1 आपका 399 में है, पेपर 2 आपका 599 और कॉम्बो है आपका 699 में है। ठीक है, तो कैसा लगा आपको सेशन, आप लोगों को कमेंट के माध्यम से बताना है। फिर आपको एक नए सेशन के लिए आगे आएंगे। Thank you.